Hello friends, civil staff के यूट्यूब चैनल के ऊपर आपका बहुत बहुत स्वागत। मेरा नाम है अविनाश अग्रवाल और यह है जिज्ञासा वीडियो सीरीज का एक नया वीडियो। जिज्ञासा हमारी daily current affairs based M C Q series है, जिसके माध्यम से आपके सामने ऐसे क्वेश्चंस ला रहे हैं जो UPSC Prelims ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर आपको पूछे जा सकते हैं। Hindu, Mint, P I B, Indian Express, P R S, Business Standard, ये इंपॉर्टेंट सोर्सेज हैं। इन्हीं इंपॉर्टेंट सोर्सेज के अंदर से हम UPSC रिलेटेड आर्टिकल चुनते हैं और उन चुने हुए आर्टिकल से क्वेश्चंस बना के आपके लिए ला रहे हैं। आपको जिज्ञासा डेली बेसिस पे देखनी चाहिए। न्यूज़पेपर के पांच इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स पांच नए क्वेश्चंस के माध्यम से आपको सिखा दिए जाते हैं, सॉल्व करवा दिए जाते हैं, नोट्स बनवा दिए जाते हैं, सच that कि एग्जाम में जो पैंतीस चालीस सवाल करंट अफेयर्स के आने वाले हैं उन सवालों को आप बढ़िया ढंग से टैकल कर सकें। अठारह September की जिज्ञासा है, पीछे की सारी जिज्ञासा आगे की सारी जिज्ञासा आपको देखनी चाहिए। मात्र बीस मिनट का आपका इन्वेस्टमेंट और बहुत सारी नई नई चीजें आपको सिखा दी जाती है। Stay home, stay safe, stay online. आप अपना, अपने फैमिली, अपने कम्युनिटी सबका ख्याल रखिए, कोरोना को स्प्रेड मत करिए। जो भी तैयारी करनी है सिविल स्टैप के साथ जुड़ के करिए, क्योंकि हमने अपने यूट्यूब चैनल पे कई सारे फ्री इनिशिएटिव्स आपकी तैयारी के लिए लॉन्च कर रखे हैं। टेन ए एम स्थापना video, to P M प्रयास video, seven P M जिज्ञासा वीडियो, नाइन पी एम फटाफट वीडियो हम आपके लिए लाने लग रहे हैं। स्थापना के अंदर जीएस कॉन्सेप्ट डिस्कस कर रहे हैं, उन्हीं कॉन्सेप्ट के बेसिस पे टू पी एम प्रयास में क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, नाइन पी एम फटाफट में रिवीजन करने लग रहे हैं। Monday geography, Tuesday environment, Wednesday economy, Thursday history, Friday polity, Saturday को साइंस एंड टेक के स्टैटिक कॉन्सेप्ट्स आपको सिखाए जा रहे हैं। आपको इन सारे फ्री वीडियोस का पूरा फायदा उठाना चाहिए और एग्जाम की बहुत शानदार ढंग से अपनी तैयारी को आगे करना चाहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशंस को ऑन रखिए और सारे सारे इंपॉर्टेंट को देखते हुए चलिए। जो अगर आप प्रीलिम्स ट्वेंटी ट्वेंटी की बात करें तो अगर आपका कोई भी सब्जेक्ट, एक आध सब्जेक्ट भी अभी भी वीक रह गया है, उस सब्जेक्ट से रिलेटेड आप ये मॉड्यूल्स को ले सकते हैं और इस मॉड्यूल के अंदर आपको सब्जेक्ट से रिलेटेड सारे वीडियो, सारे नोट, सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे और पाँच छः दिन केवल के अंदर आपका एक सब्जेक्ट पूरा तैयार हो सकता है। तो अगर अभी भी कोई सब्जेक्ट है जो कि आपका तैयार नहीं हुआ है तो इस प्रकार के मॉड्यूल के अंदर आप जुड़ के उस सब्जेक्ट को तैयार कर सकते हैं, सच that कि फोर्थ अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी यानी कि प्रीलिम्स ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर आपका परफॉर्मेंस अच्छा चला जाए। उसके अलावा कई सारे और हमने आपके लिए कोर्सेज लॉन्च कर रखे हैं, जैसे Parishram pure current affairs test series है जो कि आपको मई ट्वेंटी ट्वेंटी से मई ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक का पूरा करंट अफेयर्स कवर करवाएगी through twenty six full length test of two thousand six hundred questions totally, और आपका पूरा करंट अफेयर्स के थ्रू टेक केयर हो सकता है। Comprehensive pre plus mains G S course है जिसके अंदर पूरा जीएस, पूरा सीसेट, पूरा current affairs and test series pre plus mains point of view से आपको प्रोवाइड करा जाने लग रहा है। उसके अलावा क्रैश कोर्सेज है जो कि प्रीलिम्स ट्वेंटी ट्वेंटी के लिए आपके लिए लॉन्च करे गए थे। अगर आपका पबैड ऑप्शनल है तो जीएस प्लस पबैड का कोर्स हमने लॉन्च कर दिया है जिसके अंदर पूरा सीसेट, पूरा जीएस, पूरा essay and current affairs along with सारे वीडियो, सारे नोट, सारे टेस्ट आपको दिए जाने लग रहे हैं। पबैड जो है वो आपको विशाल सर बड़े मजे के अंदर सिखाएंगे। आपको इस कोर्स के अंदर जुड़ जाना चाहिए, चाहे प्री हो, चाहे मेंस हो, चाहे जीएस हो, चाहे ऑप्शनल हो, सारे प्रॉब्लम आपकी टेक केयर हो जाएंगे और बड़े घर पे बैठ के शानदार ढंग से आपकी तैयारी आगे चली जाएगी। जिज्ञासा के अंदर पूछे गए होमवर्क के क्वेश्चंस का कुछ स्टूडेंट्स रेगुलर बेसिस पर जवाब दे रहे हैं। Ayush Srivastava, Tisha Panchal, Janaki Jala, Suraj Dubey, Govind Chaudhary, Ravinder Singh. I am very very proud of you कि आप लोग होमवर्क के क्वेश्चंस रेगुलर बेसिस पे आंसर कर रहे हैं। कंसिस्टेंसी बरकरार रखिएगा, कंसिस्टेंसी से आपको जीत हासिल हो सकती है और आपकी जीत में ही आपकी खुशी है और मेरी बहुत ज्यादा खुशी है। उम्मीद करता हूं कि आप होमवर्क के क्वेश्चंस का आज भी आंसर करेंगे। पांच बड़े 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 टॉपिक्स आपके सामने रख दिए हैं। Farmers produce trade and commerce ordinance को रिवाइज करेंगे, आरोग्य संजीवनी, कोरोना रक्षक, कोरोना कवच को कवर करेंगे, consumer price index A L R L के बारे में स्पेसिफिक बात करेंगे, ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स ट्वेंटी ट्वेंटी के बारे में सारी बात करेंगे, one district one product concept for encouraging domestic manufacturing की इंपॉर्टेंस को समझेंगे। आप देख सकते हैं कि अलग अलग प्रकार के क्वेश्चन आपके सामने रखे हैं। Let us roll the discussion ahead to question number one. अब देखिए दोस्तों, इंडिया के अंदर कैसे ना बवाल मचा हुआ है, फार्मर से रिलेटेड रिफॉर्म करा जा रहा है ऐसे सरकार कह रही है, लेकिन ऑपोजिशन वाले कह रहे हैं एज वेल एज सरकार के जो सहयोगी दल है उनका ये मानना है कि फार्मर्स का रिफॉर्म, फार्मर्स के लिए ये रिफॉर्म नहीं है, प्रॉब्लम क्रिएट करी जा रही है। Farmers produce trade and commerce prohibition and facilitation ordinance twenty twenty को सरकार जो है चेंज करने वाली है इनटू परमानेंट लॉ। इसी से रिलेटेड बिल सरकार लाई है। इसी ऑर्डिनेंस को ध्यान में रखते हुए तीन स्टेटमेंट आपके सामने रखे हैं और आपको बताना है कौन से स्टेटमेंट्स इनकरेक्ट है। इस ऑर्डिनेंस के माध्यम से सरकार कुछ ए पी एम सी के लॉस के अंदर, ए पी एम सी के प्रोविजंस के अंदर, ए पी एम सी के मैकेनिज्म के अंदर कुछ रिफॉर्म लाना चाहती है, एग्रीकल्चरल मार्केटिंग के एरियाज के अंदर कुछ तब्दीली लाना चाहती है। वही सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए तीन स्टेटमेंट आपके सामने रखे हैं, इनकरेक्ट स्टेटमेंट पकड़ लीजिए। It excludes, ये ऑर्डिनेंस एक्सक्लूड करता है, एक्सक्लूड not include, exclude करता है mandis established under A P M C act from the definition of trade areas. क्या ये इनकरेक्ट है? क्या ये ए पी एम सी को इंक्लूड करता है, ये ए पी एम सी को एक्सक्लूड करता है? आपको डिसाइड करना है। एनी ट्रेडर, एनी को डबल अंडरलाइन मारू, any trader with a PAN card can buy farmers produce in the trade area, ऐसा लिखा हुआ है। ये क्या करेक्ट है या इनकरेक्ट है, आपको डिसाइड करना है। No market fee or cess or levy under any state A P M C Act or any other state law shall be levied in a trade area. तीन स्टेटमेंट आपके सामने पढ़ के बढ़ा दिए, बड़े एक्सट्रीम एक्सट्रीम प्रकार के स्टेटमेंट लगने लग रहे हैं। ये एक्सक्लूड कर रहा है मंडियों को, ये बोल रहा है कोई भी trader with a PAN card farmer के साथ ट्रेडिंग कर लेगा। ये बोल रहा है कि भैया कोई भी मार्केट फी, कोई भी सेस, कोई भी लेवी, कोई भी स्टेट एमपीएमसी एक्ट के अंदर कोई भी स्टेट गवर्नमेंट नहीं लगा सकती ट्रेड एरिया के अंदर। कौन से स्टेटमेंट इनकरेक्ट है आप आइडेंटिफाई करके चुन लीजिए अपना आंसर। आंसर आपके सामने रख रहा हूं दोस्तों, आंसर इस क्वेश्चन का है डी। थोड़ा सा ड्रामा करके मैंने पढ़ दिया, लेकिन ये तीनों तीनों स्टेटमेंट्स बराबर है, इसीलिए कोई भी इनकरेक्ट नहीं है। अब समझिए सारी चीजों को। अब देखिए, तीन इंपॉर्टेंट बिल मोदी सरकार ने लाए हैं पार्लियामेंट के अंदर, तीनों के नाम आपके सामने पढ़ के सुनाता हूं। पहला है farmers produce trade and commerce bill, दूसरा है farmers agreement and price assurance farm services bill, और तीसरा है एसेंशियल कमोडिटीज बिल ट्वेंटी ट्वेंटी। अभी जो तीनों बिल लाए गए हैं ये कुछ तीन ऑर्डिनेंस पहले सरकार ने लाए थे, उन ऑर्डिनेंस को हटा के इन तीनों बिल को लाया गया है। तो कौन से ऑर्डिनेंस लाए गए थे? इन्हीं नामों के ऑर्डिनेंस लाए गए थे। तो जैसे फॉर एग्जाम्पल ये farmers produce trade and commerce ordinance twenty twenty है, ये intra state inter state trade के बारे में बात करता है, beyond the physical premises of A P M C. State governments को प्रोहिबिट करता है कोई भी प्रकार के सेस, लेवी, टैक्स ये नहीं कलेक्ट कर सकते हैं outside of A P M C areas.
उसके अलावा farmers empowerment protection agreement, price assurance farm service ordinance लाया गया था, जिसके माध्यम से कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का एक फ्रेमवर्क क्रिएट करा जाने लग रहा है, सच that कि बायर और सेलर के बीच में आराम से ट्रांजैक्शन हो सके और कोई भी प्रकार का डिस्प्यूट हो जाए तो उस डिस्प्यूट को सॉल्व करने का भी three level dispute settlement mechanism इस ऑर्डिनेंस के अंदर बता रखा था। उसके अलावा एसेंशियल कमोडिटीज ऑर्डिनेंस लाए थे ताकि सरकार का जो पावर है कि रेगुलेट कर लेती है फूड आइटम्स के अंदर जो ट्रेड होने लग रही है, स्टॉकिंग लिमिट होने लग रही है, तो उन पावर्स को कर्ब करने के लिए, उन पावर्स को स्पेसिफिकली किस एरिया के अंदर किस परिस्थिति के अंदर यूज करा जा सकता है, सारी चीजों को डिफाइन करने के लिए, फ्री ट्रेड को एनकरेज करने के लिए एग्रीकल्चर के अंदर ये प्रकार के ऑर्डिनेंस को लाया गया था। अब आप समझ जाइए कि ऑर्डिनेंस क्यों लाए गए थे। सरकार ऐसा कह रही है कि इसकी वजह से क्या होगा कि नंबर ऑफ बायर्स इंक्रीज हो जाएंगे, यानी कि फार्मर चुन पाएगा भैया किसको बेचना है किसको नहीं बेचना है, ट्रेड लिबरलाइज हो जाएगी यानी कि आसान हो जाएगी, नंबर ऑफ बायर्स इंक्रीज हो जाएंगे। लेकिन जो स्टैंडिंग कमेटी ऑन एग्रीकल्चर है उनकी रिकमेंडेशन ये थी कि जब तक ट्रांसपेरेंट, अच्छा, एक्सेसिबल, एफिशिएंट मार्केटिंग प्लेटफॉर्म ना तैयार हो जाए फार्मर्स को रेम्यूनरेटिव प्राइसेस अश्योर करने के लिए, तब तक ये लिबरलाइजेशन के रिफॉर्म्स शायद हार्म भी कर सकते हैं, क्योंकि फार्मर के पास अगर सरकार को बेचने का ऑप्शन अच्छे से डेवलप हुआ ही नहीं है और उतने के अंदर ही हम प्राइवेट प्लेयर्स को जो है छोड़ देते हैं फार्मर्स के ऊपर, तो क्या फार्मर्स जो है बार्गेनिंग कर पाएंगे, क्या फार्मर्स अच्छे भाव के अंदर माल बेच पाएंगे? इसी चीज को ध्यान में रखते हुए स्टैंडिंग कमेटी ने बोला था कि पहले खुद का जो एग्जिस्टिंग प्लेटफॉर्म है उसको बढ़िया कर लो, उसको शानदार बना लो, गवर्नमेंट की प्रोक्योरमेंट फैसिलिटीज को शानदार बना लो, छोटे छोटे रूरल मार्केट्स के अंदर एडिक्वेट इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज दे दो। उसके बाद आप जो है आपका एग्रीकल्चर मार्केट स्कीम जो है, ग्रामीण एग्रीकल्चर मार्केट स्कीम जो है, गैम्स जो है, उसको आप फुल्ली फंडेड सेंट्रल स्कीम बनाओ। उस स्कीम के अंदर जो पैसा आप डाल रहे हो उसको यूज करके ग्रामीण एरिया के अंदर मार्केट्स को तैयार करो। ये सारी चीजें कर लो, फार्मर्स को एकदम शांति हो जाएगी कि भैया हमारे को अच्छा पैसा मिलने वाला है सरकार से एम एस पी के फॉर्म के अंदर हमारी फसल का। उसके बाद आप ट्रेड लिबरलाइज कर दो, उसके बाद आप प्राइवेट प्लेयर्स को भी डाल दो मार्केट के अंदर, तो फार्मर के मन में क्या अश्योरेंस है, गारंटी के साथ एम एस पी तो मिलने ही वाला है, क्योंकि एम एस पी तो मिल ही रहा है हमारे को। और उसके बाद अगर प्राइवेट प्लेयर और ऊंचा दाम देकर जाते तो बड़ी बढ़िया बात है, वारे न्यारे सबके हो जाएंगे, मैं भी खुश, फार्मर भी खुश, गवर्नमेंट भी खुश, तो सारी चीजें हो जाएगी। अब देखिए डिसकंटेंट क्या है कि ऊपर वाली कुछ चीजें तो करी नहीं है, लेकिन ये कानून को पास कर दिया है। अब सरकार कह रही है कि कानून अच्छा है और अपोजिशन कह रही है कि कानून बेकार है और फार्मर्स प्रोटेस्ट करने लग रहे हैं। तो अब हमारे को इस मुद्दे को समझने की प्रॉब्लम क्या है। अब प्रॉब्लम तीन प्रॉब्लम है। ट्रेड एरिया की प्रॉब्लम है, ट्रेड एरिया का डेफिनेशन क्या है, ट्रेडर का डेफिनेशन का प्रॉब्लम है, डिस्प्यूट रेजोल्यूशन का प्रॉब्लम है और मार्केट फी का प्रॉब्लम है। अब ट्रेड एरिया के अंदर बोले हैं कि farm gate, factory premise, warehouse, silo, cold storage, any other structure और प्लेस जो है वो ट्रेड एरिया बनेगा। लेकिन ए पी एम सी मंडी को ट्रेड एरिया की डेफिनेशन के बाहर रखा है, यानी कि ए पी एम सी के मंडियों के अलावा जो भी एरिया बचता है जो एग्जिस्टिंग मंडीज है उनके अलावा वाला जो एरिया बचता है उन्हें हमने जो है डेफिनेशन ऑफ ट्रेड एरिया के अंदर रखे हैं। तो गवर्नमेंट कह रही है कि इससे एडिशनल एरियाज क्रिएट होंगे, एडिशनल मार्केट्स क्रिएट होंगे, फार्मर के पास चॉइस आएगी। लेकिन जो फार्मर ग्रुप्स है वो कह रहे हैं कि जो ए पी एम सी मंडीज है उनका जो दायरा है आपने फिजिकल बाउंड्रीज के अंदर ही रिस्ट्रिक्ट कर दिया है। उसके अलावा मतलब जो उसके ए पी एम सी मंडी के फिजिकल बाउंड्री के आजू बाजू के बाहर वाला जो इलाका है वहां पर बिग कॉर्पोरेट प्लेयर्स बड़े आराम से ऑपरेट कर पाएंगे। लेकिन ए पी एम सी की अगर सरकार की फैसिलिटी उठानी है एम एस पी के अंदर और ए पी एम सी के अंदर ही माल लाकर बेचना है तो ये फार्मर के लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। दूसरा ये है कि ट्रेडर कौन है। अब पहला बताया गया था, अब बताया गया इस कानून के अंदर कि जो ट्रेडर है it is a person who can buy from farmer inter state intrastate purposes के लिए जो गुड्स है वो फार्मर से खरीद सकता है, प्रोसेस कर सकता है, एक्सपोर्ट कर सकता है, होलसेल में बेच सकता है, कुछ भी कर सकता है। अब मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर क्या कहती है कि कोई भी पर्सन विद पैन कार्ड जो है वो ट्रेडर बन जाएगा। पहले का जो एग्जिस्टिंग सिस्टम है, जो आज का एग्जिस्टिंग सिस्टम है, उसके अंदर जो अरथियाज है, जो कमीशनिंग एजेंट्स है, उनको लाइसेंस मिलता है मंडी से, राइट। और ये जो अरथियाज है इनके फाइनेंशियल स्टेटस को क्रेडिबिलिटी से वेरीफाई करके सारी चीजों को बराबर लोगों को अरथियाज बनाया जाता है, जो कि पैसा खा ना जाए, बीच में गायब ना हो जाए। अब ये बोल रहे हैं कि किसी को भी ट्रेडर बना रहे हैं, किसी को भी ट्रेड करने की परमिशन देने लग रहे हैं, तो अगर वो फार्मर का माल लेकर भग गया, पैसा नहीं दिया, तो जिम्मेदारी किसकी हो जाएगी। दूसरी बात यह है कि इसके अंदर जो डिस्प्यूट सेटलमेंट मैकेनिज्म है उसके अंदर आपको डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर लेवल के पास पहुंचना है अपने डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व करवाने के लिए। मैं छोटा फार्मर हूं, डिस्ट्रिक्ट से बहुत दूर रहता हूं, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर से, तो मैं डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में आने जाने के अंदर मेरा कितना पैसा टाइम चला जाएगा, कितनी मेहनत चली जाएगी, और वहां पर जाकर मैं डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को परेशान कर रहा हूं, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के पास कुछ और काम नहीं है कि वो पूरा दिन यही सब करता रहेगा, ऐसा लोग कहने लग रहे हैं। मार्केट फी, कोई भी प्रकार की मार्केट फी सेस लेवी नहीं कलेक्ट करी जाएगी। S P M C act, A P M C act के अंदर कुछ कलेक्ट नहीं करा जाएगा। इससे कॉस्ट ऑफ ट्रांजैक्शन रिड्यूस होगा ऐसा माना जाने लग रहा है। बट इसे भी कहा जाने लग रहा है कि गवर्नमेंट इंसेंटिवाइज करने लग रही है बिग कॉर्पोरेट्स को, जो ये सारे सारे लेवीज को छोड़ते हुए हटाते हुए खरीद पाएंगे डायरेक्टली और सस्ते सस्ते दामों के अंदर जो है माल उठा के लेकर जा पाएंगे। अब कौन सी चीज सच है, कौन सी चीज झूठ है, वो सारी चीजें डिफिकल्ट है, वो डिबेट अलग डिबेट है, लेकिन डिबेट क्या है वो मैंने आपको बता दी इस पी आर एस के शानदार आर्टिकल के माध्यम से सारी चीजों को कैप्चर करते हुए क्वेश्चन बना के आपके सामने रखा है कि तीनों तीनों स्टेटमेंट सही है, इसीलिए इनकरेक्ट कुछ भी नहीं है। अब ये जो मुद्दा है गारंटी के साथ आपको मेंस के अंदर आने वाला है, इसीलिए सरकार का व्यू पॉइंट मालूम होना बहुत जरूरी है इसके अंदर, इसीलिए सरकार का व्यू पॉइंट भी आपके साथ पूरा पूरा डिस्कस करा है और इसी चीज को मेंस ऑर्डर के अंदर आपको प्रोवाइड करा है। आपको इस शीट को जी एस थ्री की फाइल में प्रिंट आउट मार के रखना चाहिए बढ़िया से, प्री के बाद अच्छे से रिवाइज करना चाहिए। क्यों? क्योंकि जी एस थ्री के अंदर transport and marketing of agricultural produce सीधा सीधा टॉपिक है। ये जो अमेंडमेंट्स है इसे नाइनटीन नाइंटी वन लेवल का रिफॉर्म माना जा रहा है एग्रीकल्चर क्षेत्र के अंदर। तो गारंटी के साथ आपको मालूम होना चाहिए कि सरकार का इसके अंदर क्या व्यू पॉइंट है, सरकार क्या बोल रही है इन ऑर्डिनेंसेस के बारे में, और वही सारी चीजों को प्यार से बुलेट पॉइंट्स के अंदर कैप्चर करके गवर्नमेंट ने नोट्स बनाकर आपको दिए हैं। इन्हीं चीजों को जाकर एग्जाम में लिखिएगा, एग्जाम में आपको बढ़िया बढ़िया नंबर एग्जामिनर देगा, right. Moving ahead to question number two.
Arogya Sanjeevani, Corona Rakshak as well as Corona Kavach initiative भैया किसने लॉन्च करे हैं, तुरंत कमेंट करके आप बता दीजिए। R B I, ministry of health, IRDAI as well as ministry of Ayurveda, किसने लॉन्च कर रखा है ये तीनों तीनों इनिशिएटिव्स को? अगर आप जानते हैं, जो कि आपको मालूम होना चाहिए, क्योंकि आरोग्य संजीवनी तो हमने जिज्ञासा में हंड्रेड परसेंट पहले ही कवर कर रखा है। तो जो भी आपका आंसर है उसको आप कमेंट करेंगे, आंसर आपके सामने रख रहा हूं दोस्तों। आंसर इस क्वेश्चन का है इरडा, ठीक है ना। तो हमारी insurance regulatory and development authority of India ने कई प्रकार के प्रोडक्ट्स को लॉन्च करा है। जैसे फॉर एग्जांपल अब वो और भी नए प्रोडक्ट्स लॉन्च करने वाली है इंश्योरेंस वाले, सच that कि माइक्रो यूनिट्स, स्मॉल यूनिट्स को इंश्योर करवाया जा सके, ड्वेलिंग यूनिट्स को इंश्योर करवाया जा सके, ताकि कोई भी कैटास्ट्रोफ, कोई भी एक्सीडेंट, कोई भी अनहोनी, कोई भी आपदा अगर हो जाए तो उसका जो नुकसान है, आर्थिक नुकसान है, उससे जो हमारा पॉलिसी होल्डर है उसे बचाया जा सके और उसे उस मार के बाद, नुकसान के बाद, एक्सीडेंट के बाद खड़े होने की आर्थिक ताकत रहे इंश्योरेंस पॉलिसी अगर उसके पास रहेगी तो। तो उसी इंश्योरेंस पॉलिसी को पेनिट्रेट करवाने के हिसाब से इरडाई शानदार काम करने लग रही है। आरोग्य संजीवनी करके एक पॉलिसी उन्होंने थोड़े दिन पहले जो है लॉन्च करवाई थी। हर एक जनरल और हेल्थ इंश्योरर को बोला था कि आप एक basic health needs of customers को कवर करने वाली पॉलिसी लॉन्च करेंगे, राइट, जिसमें मैक्सिमम सम अश्योर्ड फाइव लाख रहेगा, मिनिमम वन लाख रहेगा। इस पॉलिसी के नाम से आप छेड़खानी नहीं करेंगे, इस पॉलिसी का नाम रहेगा आरोग्य संजीवनी पॉलिसी। सो सपोज कर लीजिए कि बजाज हेल्थ केयर वालों ने ये पॉलिसी लॉन्च करी तो बजाज हेल्थ केयर आरोग्य संजीवनी पॉलिसी इसका नाम रहेगा। सपोज एच डी एफ सी वालों ने, H D F C life वालों ने करी तो H D F C life Arogya Sanjeevani policy इसका नाम रहेगा। उसके अलावा कोरोना कवच, कोरोना रक्षक, अन्य अन्य प्रकार की इनिशिएटिव्स भी इरडा ने जो है लॉन्च कर रखे हैं। आप देख सकते हैं कि ये कोरोना कवच as well as corona Rakshak policy के अंदर किस प्रकार का हॉस्पिटलाइजेशन कवर करा गया है, पॉलिसी कवरेज कितना दिया जाने लग रहा है, एड ऑन बेनिफिट्स क्या दिए जाने लग रहे हैं, पॉलिसी इश्यू कर, कर कैसे जाने लग रहा है, सारा सारा डिटेल मैंने आपको यहाँ पर दे रखा है, राइट। इरडाई के बारे में भी पूरी चीजें बता रखी है कि एपेक्स लेवल बॉडी है, इंश्योरेंस सेक्टर को रेगुलेट करती है, ऑटोनॉमस बॉडी है जो कि स्टैट्यूटरी है, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से एस्टेब्लिश करी गई है, हेडक्वार्टर्ड इन तेलंगाना, हैदराबाद है, हैदराबाद तेलंगाना है, और उसके जो मेजर फंक्शंस है वो भी बता रखे हैं। सारी चीजें मैंने आपको यहां पर बता रखी है और इस इंडियन एक्सप्रेस के आर्टिकल के शानदार लिंक को कैप्चर करते हुए सारे सारे इंफॉर्मेशन को आपके सामने प्रेजेंट करा है और आंसर आपको दिखा दिया है इस क्वेश्चन का है सी। अब देखिए दोस्तों, जब भी इंक्लूसिव डेवलपमेंट की आप बात करेंगे जी एस थ्री के अंदर या वल्नरेबल सेक्शंस ऑफ सोसाइटी के बारे में बात करेंगे जी एस टू के अंदर, या फिर आप पॉवर्टी के बारे में बात करेंगे जी एस वन के अंदर, तो कोई भी लेवल पे जब आप बात कर रहे हैं तो उसमें एक लाइन ये इंश्योरेंस के बारे में जरूर लिख कर आइएगा, क्योंकि इंश्योरेंस होने की वजह से बहुत सारे लोगों को जो है आर्थिक सपोर्ट सरकार से मिल जाता है, सरकारी इंश्योरेंस कंपनियों से मिल जाता है या कोई भी इंश्योरेंस कंपनियों से मिल जाता है, और वो अपने पैरों पर खड़े हो पाते हैं, वापस से आर्थिक नुकसान से बाहर निकल पाते हैं। तो इस चीज को जरूर याद रखिएगा और इस प्रकार के प्यारे प्यारे इनिशिएटिव्स के बारे में तो पक्का बात करके आइएगा। Moving ahead to question number three, आप देख लीजिए consumer price index numbers for agricultural labourers and rural labourers के बारे में हम बात कर रहे हैं। ये नंबर्स को हाल फिलहाल में रिलीज करा गया है। इन्हीं नंबर से रिलेटेड तीन स्टेटमेंट्स दे दिए, आप करेक्ट आंसर चुन लीजिए। All India consumer price index numbers from A L and R L is calculated with base year दो हज़ार ग्यारह बारह।
इन नंबर्स को कंपाइल करा जाता है by National Statistical Office. A rise in the value of index corresponds to a decline in the wages of agri labourers, ऐसा कहा गया है, यानी कि इस इंडेक्स के अंदर अगर बढ़ोतरी होती है तो एग्री लेबरर्स की वेजेस के अंदर गिरावट आपको देखने को मिल जाती है। जो भी स्टेटमेंट्स आपको करेक्ट लग रहे हैं उसके हिसाब से आप आंसर चुनेंगे, जो भी स्टेटमेंट्स आपको not correct लग रहे हैं, दोस्तों ये चीज को बच के रहिएगा, मैंने गलती कर दी बोलने के अंदर। जो भी स्टेटमेंट आपको not correct लग रहे हैं उसके हिसाब से आप आंसर चुनेंगे। एग्जाम में इस प्रकार की गलती मत करना जो मैं अभी करने वाला था। जो भी आंसर है लॉक कर लीजिए, आंसर आपके सामने रख रहा हूँ। आंसर इस क्वेश्चन का है डी। दो तीन दिनों से मेरे को ऐसा लगता है कि सारे सारे इन्फ्लेशन इंडाइसिस के बारे में मल्टीपल बार बात हो चुकी है। आपको मालूम होना चाहिए कि इसका बेस ईयर दो हज़ार ग्यारह बारह नहीं है, आप कमेंट करके बता दीजिए कि इसका बेस ईयर क्या है। आपको मालूम होना चाहिए कि एन एस ओ इसको कंपाइल नहीं करता है, कोई और ऑर्गेनाइजेशन कंपाइल करती है, उसका नाम आपको मालूम है तो वो आप कमेंट करके बताइए। एंड थर्ड स्टेटमेंट तो कंप्लीटली इलॉजिकल प्रकार का स्टेटमेंट है कि rise in the value of this index, यानी कि महंगाई के अंदर अगर बढ़ोतरी होने लग रही है, इन्फ्लेशन ज्यादा होने लग रहा है, तो वेजेस ऑफ एग्रीकल्चर डिक्लाइन हो जाएंगे, wages of agri labour decline हो जाएंगे। कैसे डिक्लाइन हो जाएंगे? अगर महंगाई में बढ़ोतरी हो रही है तो वेजेस के अंदर तो आपको बढ़ोतरी देखने को मिलनी चाहिए ना। तो थोड़ा सा लॉजिक प्लस थोड़ी सी फैक्चुअल नॉलेज लगाते थे तो आंसर आपका डी आ जाता था। अब मैं आपको सारी चीजें बताता हूं। देखिए ये जो सी पी आई ए एल और सी पी I R L की रीडिंग I है कि कितना इन्फ्लेशन है कितना इन्फ्लेशन नहीं है, वो बेकार इंफॉर्मेशन है, वो आपके काम एग्जाम में नहीं आने वाली है, क्योंकि एग्जाम के अंदर इस प्रकार के क्वेश्चन ऐसे नहीं पूछते हैं कि इस महीने के अंदर इन्फ्लेशन क्या था। लेकिन इस इंडेक्स के बारे में जानकारी आपके पास जरूर होनी चाहिए। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज आपको ये नोट करनी है कि लेबर ब्यूरो जो है वो इस प्रकार के इंडेक्सेस को निकालने लग रहा है नाइनटीन सिक्सटी फोर से। बेस ईयर इसका छियासी सत्तासी है। एग्रीकल्चर और रूरल लेबरर्स दोनों के लिए इंडेक्स निकाला जाता है, राइट। ये बताता है कि रिटेल प्राइसेस कैसे चेंज हुए हैं और उनका एग्रीकल्चर एंड रूरल लेबरर्स की कम्युनिटी के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ने लग रहा है। हर मंथ ये इंडेक्स निकलता है, twentieth of the succeeding month के ऊपर ये इंडेक्स निकलता है, यानी कि अभी मोटा मोटी बीस सितंबर अगर आप आज डेट मान ले तो अगस्त का सितंबर के बारे में हम अभी बात, अगस्त के इंडेक्स के बारे में हम अभी ट्वेंटियथ सितंबर को डिस्कस कर रहे हैं। ये जो इंडेक्स है इसी के बेसिस के ऊपर सरकार मिनिमम वेज डिसाइड करती है, इसी के बेसिस के ऊपर सरकार डिसाइड करती है कि मनरेगा प्रोग्राम के अंदर कितना जो है वेतन देना है, कितना डेली वेज देना है। उसके अलावा हमारा शानदार लेबर ब्यूरो, उसके बारे में भी सारी चीजें बता रखी है। ये बहुत ही प्यारी बॉडी है जो वेजेस, अर्निंग, प्रोडक्टिविटी, एब्सेंटिज्म और इस प्रकार के लेबर इंडाइसिस से रिलेटेड सारी सारी इंफॉर्मेशन निकालकर आपको देता है। उसके अलावा आप देख लीजिए ये सी पी आई के नंबर्स भी कैलकुलेट करता है, wage rate indices and data का भी गैदर रखता है डेटा, सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस पे भी काम करता है, labour intelligence, labour research as well as monitoring and evaluation of studies under Minimum Wages Act nineteen forty eight के तहत ये काम करता है। इसी पॉइंट के ऊपर आपको एक थोड़ा सा अलग प्रकार का होमवर्क देना चाहता हूं। Minimum wages act nineteen forty eight India का बहुत पुराना कानून है, राइट, जिसके बारे में हम बात खाली का नाम नाम के अंदर करते हैं, इसके प्रोविजंस हमारे को कुछ भी जनरली मालूम नहीं होते हैं।
आप ये मिनिमम वेजेस एक्ट नाइनटीन forty eight के कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजंस को निकालिए और इसको कमेंट करिए, आपकी नॉलेज बढ़ेगी, एनरिच होएगी, आपको मजा जरूर आएगा। पी आई बी के शानदार आर्टिकल का पूरा पूरा डेटा कैप्चर करके सारी सारी चीजों को समझते हुए क्वेश्चन आपके सामने रखा था। ग्यारह बारह गलत है, एन एस ओ गलत है, राइट। और आप देख लीजिए कि ये जो बोल रहे हैं कि डिक्लाइन हो जाएगा वेजेस, वो भी गलत है, तो देयरफॉर हो गया आपका आंसर डी। उम्मीद करता हूं कि आपको सारी चीजें समझ में आ चुकी है। दोस्तों जब भी इंडिया के अंदर मेंस के अंदर आप लेबर के बारे में बात कर रहे हैं, लेबर से रिलेटेड डेटा के बारे में बात कर रहे हैं, लेबर से रिलेटेड रिफॉर्म के बारे में बात कर रहे हैं, तो आपको लेबर ब्यूरो का नाम जरूर लेना चाहिए सोल्यूशन के अंदर, क्योंकि लेबर ब्यूरो को अगर मॉडर्नाइज करा जाए, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से उसको जो है स्ट्रेंथन करा जाए और उसे एक ऐसी बॉडी बनाया जाए जो रियल टाइम बेसिस के ऊपर इंफॉर्मेशन कलेक्ट करे related to workers in India, specially in the informal sector, तो बहुत ज्यादा मजा आ जाएगा। पॉलिसी मेकिंग के अंदर डेटा रिच रहेगा तो बहुत पॉलिसी शानदार बनेगी। तो लेबर ब्यूरो बहुत ही प्यारी बॉडी है जिसको मॉडर्नाइज करना चाहिए, स्ट्रेंथन करना चाहिए। तो इस प्रकार के सजेशन को आप देकर आ जाइएगा लेबर के बारे में बात करते हुए। Moving ahead to question number four, human capital index twenty twenty. तीन स्टेटमेंट दे दिए हैं, बता दीजिए कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। हाल फिलहाल के ये अंदर ये इंडेक्स निकला जिसके अंदर इंडिया का रैंक जो है एक सौ सोलह आया है, राइट। ये इंडेक्स को रिलीज करा है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने। आप बताइए स्टेटमेंट सही है गलत है। इसके कंपोनेंट्स इंक्लूड करते हैं सर्वाइवल, एजुकेशन एंड हेल्थ। ये सर्वाइवल प्रकार का इंडिकेटर है कि नहीं है, आप बताइए। रैंकिंग इंडिया की जो डिक्लाइन हुई है in the index as compare to twenty nineteen, सोच समझ के बता दीजिए कि कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है। जो भी आंसर है लॉक करेंगे, आंसर आपके सामने रख रहा हूं दोस्तों। आंसर इस क्वेश्चन का है डी टू एंड थ्री। पहला स्टेटमेंट साफ साफ गलत है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने इसे लॉन्च नहीं करा है। किस संस्थान ने इसे लॉन्च करा है आप नाम लिख के बता दीजिए, कमेंट कर दीजिए, मुझे बेहद खुशी होगी देखकर आपका कमेंट। तो ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स ट्वेंटी ट्वेंटी जो है वो वर्ल्ड बैंक का रिलीज करा हुआ जो है इंडेक्स है, ठीक है ना। अब देख लीजिए इस इंडेक्स के जो मेन कंपोनेंट है वो है सर्वाइवल, एजुकेशन और हेल्थ। सर्वाइवल के अंदर हम बात करते हैं probability of survival to age five, education के अंदर हम बात करते हैं years of schooling, test score, quality adjusted years of schooling. Health के अंदर हम बात करते हैं fraction of non stunted children, adult survival rate, ये सारी चीजों के बारे में हम बात करते हैं। एक सौ सोलहवां हमारा रैंक है, पिछले साल एक सौ पंद्रह था, इस साल एक सौ सोलह हो चुका है। अब ये इंडेक्स जो निकला है ये क्यों इंपॉर्टेंट है, देखिए ये जो इंडेक्स की जितनी भी रिकॉर्डिंग रीडिंग हुई थी ना, ये कोरोना के पहले हुई थी, यानी कि इस इंडेक्स के अंदर जो भी दिखाया गया है वो एक बेसलाइन बन चुका है और अगले साल जब ये इंडेक्स निकल कर आएगा तो ऑब्वियस सी बात है कि ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स में आपको गिरावट देखने को मिलेगी, क्योंकि बच्चों का हेल्थ, स्कूलिंग, सर्वाइवल सारी चीजों के अंदर कुछ ना कुछ कमी आपको जरूर देखने को मिलेगी। As a result of which अगले साल ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स कितना बेकार होता है, कितना नीचे गिरता है, उससे हमारे को मालूम पड़ जाएगा कि कोरोना की वजह से क्या क्या रिस्क हमारी सोसाइटी ने झेले हैं, क्या क्या प्रॉब्लम्स हमने फेस करे हैं। बहुत शानदार प्रकार का डेटा मैंने आपको यहाँ पर इस वैल्यू एडेड नोट के अंदर दे रखा है, जो कि आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लेना चाहिए। इंडिया स्पेसिफिक डेटा की बात करूं तो एक सौ सोलहवां हमारा रैंक है। स्कोर तो भले ही हमारा इंक्रीज हो रहा है लेकिन रैंक हमारा इंप्रूव नहीं होने लग रहा है, यानी कि आजू बाजू वाले कंट्रीज ज्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस करने लग रहे हैं। As a result of which जो हम उतना ऊपर जितना जाने चाहिए उतना ऊपर नहीं जा पाने लग रहे हैं। अब देख लीजिए दोस्तों, मेंस के अगर आप क्वेश्चंस को एनालाइज करेंगे तो एजुकेशन से रिलेटेड, हेल्थ से रिलेटेड, न्यूट्रिशन से रिलेटेड क्वेश्चंस तो आते ही आते हैं। वल्नरेबल सेक्शंस के बारे में बात तो होती होती, प्लस इनके बारे में एसेस तक आपसे लिखवा लिए जाते हैं, सरकार की पॉलिसियों के ऊपर क्वेश्चन इसमें पूछ लिए जाते हैं, हर चीज। और ह्यूमन कैपिटल अगर हमारे कंट्री में रहेगा तो डेवलपमेंट होगा, तो इकोनॉमिक ग्रोथ होगा, तो इनोवेशन होगा, तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन फोर पॉइंट ज़ीरो के अंदर हम शानदार ढंग से परफॉर्मेंस कर पाएंगे। तो ये ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स ट्वेंटी ट्वेंटी से रिलेटेड बातों को मेंस के अंदर जरूर यूज करके आइएगा। एग्जाम्पल के तौर के ऊपर एक दो लाइन जरूर चिपका के आइएगा, कहीं ना कहीं आपको एक्स्ट्रा मार्क्स जरूर मिलेंगे। And answer to this question is D, क्योंकि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम साफ साफ गलत है। Moving ahead to question number five. अब सरकार ने बहुत ही शानदार प्रकार की स्कीम, बहुत ही शानदार प्रकार का इनिशिएटिव लिया है, one district one product concept for encouraging domestic manufacturing के बारे में दो स्टेटमेंट दिए, आपको बताना कौन से करेक्ट है। इसका ऑब्जेक्टिव है टू कन्वर्ट करना each district of India into an export hub. इस इनिशिएटिव के अंतर्गत इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म सेटअप करा गया in the form of district export promotion committees, जो कि डिस्ट्रिक्ट के अंदर से एक्सपोर्ट को प्रमोट करेंगे, जैसे नाम से समझ में आ रहा है। तो ये सारी चीजें क्या इसी प्रोग्राम के अंतर्गत करी गई है या किसी और प्रोग्राम के अंतर्गत करी गई है, ये आपको सोच के बताना है कि कौन से स्टेटमेंट्स जो है करेक्ट है with respect to this programme. जो भी आंसर है लॉक करेंगे, आंसर आपके सामने रख रहा हूं दोस्तों। आंसर इस क्वेश्चन का है सी। दोनों दोनों स्टेटमेंट्स बहुत सही है, बहुत शानदार है। मैन्युफैक्चरिंग हम प्रमोट करना चाहते हैं, इंक्लूसिव डेवलपमेंट करवाना चाहते हैं, रीजनली बैलेंस्ड डेवलपमेंट करवाना चाहते हैं, एक्सपोर्ट हम प्रमोट करना चाहते हैं, छोटे छोटे व्यापारियों से एक्सपोर्ट्स करवाना चाहते हैं, उन्हें एनेबल करना चाहते हैं, उन्हें स्ट्रेंथन करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि इंडिया के अंदर से हर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर से, हर एक सब डिस्ट्रिक्ट के अंदर से कुछ ना कुछ स्पेशलिटी आइटम को डेवलप करा जाए विद एक्सपोर्ट पोटेंशियल और धड़ल्ले से उसका एक्सपोर्ट हो। वो सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए एक मैपिंग करने लगा जाने लग रहा है कि कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंदर कौन से प्रोडक्ट के अंदर एक्सपोर्ट पोटेंशियल है, कौन से बॉटलनेक्स की वजह से एक्सपोर्ट नहीं हो पा रहा है, कैसे एक्सपोर्टर्स मैन्युफैक्चरर को सपोर्ट करा जा सके ताकि वो एक्सपोर्ट कर सके, ताकि वो मैन्युफैक्चर कर सके, एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन के अंदर योगदान दे सके। सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए डिस्ट्रिक्ट एक्सपोर्ट प्रमोशन कमिटीज को बनाया गया है, जिसके आप हेड बनेंगे जब आप डी एम, कलेक्टर, डी सी बन जाएंगे और साथ साथ में आपके साथ अन्य लोग भी काम करने लग जाएंगे जो डी जी एफ टी से एसोसिएटेड है। उम्मीद करता हूं कि आपको ये बहुत ही प्यारी स्कीम के बारे में सारी चीजें समझ में आने लग गई है, राइट। और आप देख रहे हैं जब सारी चीजों को तो आप देख सकते हैं कि दोनों दोनों स्टेटमेंट्स आपके सही है, इसीलिए आंसर आपका इस क्वेश्चन का है सी। उम्मीद करता हूं कि सारी चीजों में मजा जरूर आया है। अब समय आ गया अच्छी बात करने का दोस्तों। अच्छी बात यह है कि success is a lousy teacher, it seduces smart people into thinking they can't lose. बहुत सारे स्टूडेंट्स की ये टाइम पे क्वेरी मेरे पास आ रही है एग्जाम के बड़े नजदीक कि मॉक टेस्ट के अंदर मार्क्स नहीं आ रहे, मॉक टेस्ट के अंदर मार्क्स नहीं आ रहे। और मैं बार बार मैं बोल रहा हूं कि मॉक टेस्ट को रिवाइज करो, सारी चीजों को रिवाइज करो, अच्छे से पढ़ो। अगर दस घंटा पढ़ रहे थे तो साढ़े दस घंटा पढ़ो। वहीं पर अगर स्टूडेंट बोलने लग जाए कि मॉक टेस्ट में तो हमारे दो सौ में से दो सौ आ रहे हैं भैया, राइट, तो वो पढ़ना बंद कर देगा, तो वो खरगोश बन जाएगा, रैबिट बन जाएगा, सो जाएगा, मेहनत नहीं करेगा। तो आपको यही चीज समझनी है कि अगर आपको स्ट्रगल करना पड़ रहा है तो उस स्ट्रगल को चेरिश करिए, स्ट्रगल को ओवरकम करने की कोशिश करिए और उसी की वजह से आप आगे बढ़ेंगे, उसी की वजह से आपकी जीत हो सकती है। बिल गेट्स की शानदार बात को जरूर याद रखें। इसी के साथ will bring our lecture to an end. आपने हमारे साथ जुड़े उसके लिए thank you very much, all the very best, जय हिंद।